नमस्कार, कैपिटल टीवी देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। बड़ी खबर Bihar की राजनीति से जुड़ी हुई आपको बता रहे हैं। Tejashwi Yadav के मुख्यमंत्री बनने को लेकर एक बड़ा बयान सामने आया है। ये बड़ा बयान और ये बड़ा दावा RJD की तरफ से किया गया है। RJD के विधायक विजय मंडल ने कहा है कि 2025 तो दूर, होली के बाद ही Tejashwi Yadav Bihar के अगले मुख्यमंत्री होंगे। विजय मंडल के इस बयान को लेकर जमकर बयानबाजी भी शुरू हो गई है, पर आखिर इस बयान का क्या मतलब है, बड़ी जानकारी के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं कैपिटल टीवी के editor in chief doctor Manish Kumar. Vijay Mandal ने तो बहुत बड़ा दावा कर दिया।
देखिए, विजय मंडल का दावा नहीं है, ये RJD का दावा है। कोई इतनी बड़ी बात बिना हाई कमांड के, बिना पार्टी के टॉप लीडरशिप से ग्रीन सिग्नल लिए हुए इस तरह का बयान नहीं दे सकता। कोई कुछ भी बयान कहे, लेकिन जिस स्पीड से मीडिया ने इसे पिकअप किया, मीडिया में बाकायदा सुर्खियों में आ गया, इसका मतलब है कि ये बयान Tejashwi Yadav की तरफ से दिया गया है। अब रोहतास के दिनारा के ये विधायक हैं और उन्होंने क्या कहा, वो वही सब बातें कह रहे हैं जो उपेंद्र कुशवाहा पूछ रहे थे। उपेंद्र कुशवाहा पूछ रहे थे क्या कि भाई आपके और इनके बीच डील क्या हुई थी। अब देखिए, RJD की तरफ से लगातार बॉडी लैंग्वेज Tejashwi की बिल्कुल साफ है, वो साथ में नजर आते जरूर हैं, लेकिन एक ऐसा उनके बॉडी लैंग्वेज से प्रतीत होता है कि ही वांट्स कि भाई नीतीश जी अब आप राष्ट्रीय राजनीति में जाएं, प्रधानमंत्री बने। सुधाकर सिंह का एक नया बयान आया दो दिन पहले, उन्होंने कह दिया भाई प्रधानमंत्री नहीं बनना चाह रहे, इनको यूएन का जनरल सेक्रेटरी बनवा दो, भेजो Bihar से बाहर इनको। कोई कंडेमनेशन, कोई सुधाकर सिंह को खिलाफ कोई, और जगदा बाबू के वो बेटे हैं जो RJD के चीफ हैं, तो इसका मतलब है कि RJD के तरफ से बार बार ये सिग्नल दिया जा रहा है कि भाई मुख्यमंत्री के तौर पे वो नीतीश कुमार के साथ अब नहीं है। दूसरी चीज, आज जो ब्रेकिंग न्यूज है वो ये है कि तारीख बता दिया कि होली के बाद बिल्कुल नीतीश कुमार का पत्ता साफ। अब उन्होंने क्या कहा, Vijay Kumar Mandal ने साफ साफ कहा कि भाई आप प्रधानमंत्री के रेस में जाइए, ये तो पहले ही तय हो गया था। This is what he is saying कि पहले ही तय हो गया था कि जब वो हमारे पास आए थे तो ये तो पहले से ही था कि वो प्रधानमंत्री के लिए जाएंगे और RJD उनको प्रधानमंत्री बनाने में पूरा मेहनत करेगी। हम लोग ये इंश्योर करेंगे कि 2024 में नीतीश कुमार जो है वो प्रधानमंत्री बने, और उसके लिए तैयारी करने के लिए अभी तो, तो एक साल पहले से आपको काम करना ही पड़ेगा। और Bihar का नेतृत्व वो Tejashwi Yadav को छोड़ के जाएंगे। तो अब बहुत हो गया, बहुत टाल मटोल हो गया, अब होली के बाद ये मुख्यमंत्री बनेंगे। अब ये बयान आइसोलेशन में नहीं है, ये भी आप समझ लीजिए। ये बयान उस वक्त दिया जा रहा है जब उपेंद्र कुशवाहा ने पार्टी को तोड़ के अपनी अलग पार्टी बना ली। दूसरा, पार्टी बनने के बाद ललन सिंह जेडीयू के लीडर और नीतीश कुमार के सबसे नज़दीकी लीडर, वो ये कह रहे हैं कि Tejashwi मुख्यमंत्री की बात ही नहीं हुई है। भाई यही तो वो पूछ रहे थे।
तो क्या ये माना जाए जिस तरह से ललन सिंह ने कहा कि जेडीयू और RJD का विलय नहीं होगा, 2025 तक मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ही रहेंगे, उन्होंने तो साफ कर दिया, क्या इसका जवाब इस बयान को देकर दिया गया?
देखिए, यही सवाल तो उपेंद्र कुशवाहा पूछ रहे थे कि भाई डील क्या हुआ बता दो। अगर जिस समय ये वो सवाल जवाब हो रहा था पार्टी टूटने से बच जाती कि जब ये कहा जा रहा है कि भाई क्या आपने ये डील कर लिया है कि नेतृत्व जो है वो मुख्यमंत्री जो है वो Tejashwi Yadav रहेंगे और उस चीज़ को लेकर के पार्टी आपकी टूट गई, पार्टी टूटने के बाद आपको होश आ रहा है ये बयान देने का? नीतीश कुमार पहले ही कह दिए होते, भाई इतना सा तो बयान देना है कि गठबंधन हमने किया है, ये 2025 की बात कहां से आपने छेड़ दी, 2025 का इंतजार कौन करेगा? और अब आप ये कह रहे हो, ललन सिंह के बयान के ऊपर गौर कीजिए, वो ये कह रहे हैं कि 2025 अभी बहुत दूर है। उनसे पूछा गया कि उपेंद्र कुशवाहा ने पार्टी तोड़ दी, वो ये सवाल पूछ रहे कि डील क्या हुआ है, क्या ये डील हुआ था कि Tejashwi Yadav मुख्यमंत्री बनेंगे, ये प्रधानमंत्री के लिए जाएंगे? तो ललन सिंह ने कहा कि ऐसी कोई डील नहीं हुई। तो पत्रकारों ने पूछा कि भाई इसका मतलब है जो नीतीश कुमार ने कहा कि 2025 में Tejashwi के नेतृत्व में सब कुछ करेंगे, तो उन्होंने कहा कि 2025 अभी बहुत दूर है, इसका मतलब है कि बीच में कुछ और भी ये पलटू राम कर सकते हैं। अब इससे RJD कैंप में तो बवाल मचा कि भाई 2025 भी दूर बता रहा है, डील भी नहीं बता रहा, मतलब मुख्यमंत्री मैं नहीं बनूंगा क्या? तो आपने क्या किया, अपने एक विधायक से ये बयान दिलवाया कि होली तक आपके पास टाइम है, और अगर ये बयान इस तरीके से दिया जा रहा है तो एक बात तो समझ लीजिए, Bihar में सरकार नहीं चल रही है, वहाँ तमाशा कर रहे हैं लोग, या RJD और जेडीयू वाले मिलकर के Bihar में अपना सिर्फ सरकार का पैसा का उपयोग कर रहे हैं, अपना ऐश मौज चल रहा है इन लोगों का, सत्ता के नशा में ये सब चूर है, कुर्सी के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, और Bihar में विकास को लेकर के लोगों को क्या शिक्षा, हेल्थ वगैरह इसके बारे में किसी को कोई चिंता नहीं, यही तमाशा चल रहा है। दूसरी चीज़, अगर Tejashwi Yadav ये दावा ठोक देते हैं तो नीतीश कुमार कहाँ जाएंगे? ये तो उनकी हाल जो है बहुत ही ख़राब होने वाली है। न घर के रहेंगे न घाट के रहेंगे, इधर से भी जाएंगे और उधर से भी जाएंगे। और ये सारी चीज़ें कब हो रही है इस बात को भी समझ, राजनीति इशारों पे चलती है। ग्यारह तारीख को एक डेढ़ घंटे लगातार अमित शाह से नीतीश कुमार की बात हुई। RJD को क्या लगेगा कि भाई आप गठबंधन मेरे साथ कर रहे हो, डेढ़ घंटे आप अमित शाह से बातचीत कर रहे हो और आप बात कर रहे हो, अच्छी बात है, ये पब्लिक कैसे हो रहा है? बात ये समझिए कि जब खबर कोई आती है कि भाई प्रधानमंत्री मोदी कितने लोगों से बात करते हैं दिन भर में, किसी कोई खबर आती है? नहीं आती है। जो खबर प्लांट करना होता है, जो खबर सार्वजनिक करना होता है, वही बात बताई जाती कि फलां फलां लीडर ने, भाई राहुल गांधी दिन भर में कितना फोन करते हैं, ये क्या खबर बन जाती है? नहीं बनती है। या दिन भर में फोन ही नहीं करते। जो खबर पब्लिक को बतानी होती है, तो ये खबर दो आदमी बात कर रहे हैं और नीतीश कुमार के यहाँ से ये खबर जा रही है बाहर कि हम अमित शाह से भी बात कर रहे हैं, तो ये इशारा किसको था? ये इशारा था Tejashwi Yadav को कि तुम अब ये डिमांड करना बंद करो, सरकार में हो, डिप्टी सीएम बने हुए हो, ठीक है, अब इसके अलावा ज़्यादा मत करना, मैंने अमित शाह से मैंने बात की है। तो यही तो राजनीति का पूरा खेल है, दांव पेच इसी को कहा जाता है। तो ललन सिंह का दांव कि 2025 बहुत दूर है और ऐसी कोई डील नहीं हुई, उसका ये जवाब है। आज विजय मंडल ने बाकायदा अपना दावा ठोक दिया कि होली तक टाइम है। होली का अच्छा होता क्या है कि बीच में कोई कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा, बातचीत हो जाएगी, तो आप ये कहते हैं कोई विधायक था वो अपने मन से बोल दिया।
लेकिन इसके पहले भी बार बार कहा गया कि होली के बाद बिहार में बड़ा बदलाव होगा, क्या यही बदलाव होने जा रहा है?
देखिए, और कोई दूसरा बदलाव को कोई माने मतलब नहीं है। वहां तो अभी बस एक ही चीज चला, नीतीश कुमार कब तक रहेंगे? नीतीश कुमार अगर नहीं रहेंगे तो फिर वो कौन वहां पे होगा? नीतीश कुमार उसके बाद क्या करेंगे? इसी बात को लेकर के जेडीयू के अंदर हड़कंप मचा हुआ है। अब इसका जवाब अगर देखिए, अब तो एक घंटे हो गए, RJD के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से कुछ तो आ जाना चाहिए, वो खाली है। खाली क्यों है? क्योंकि ये बयान बाकायदा दिलवाया गया है। मतलब ये कि इस खबर का अर्थ यही है, नीतीश कुमार के दिन अब लदने वाले हैं, गठबंधन गठबंधन नहीं रहेगा, ये आपस में ही लड़ने वाले हैं। और क्योंकि एक सिग्नल और कांग्रेस पार्टी ने भी दिया, आपने कांग्रेस पार्टी को सजेशन दे दिया कि 2024 में हमारे फार्मूले पे हमारी बात मान लीजिए तो बीजेपी को 100 वोट 100 सीट के अंदर हम निपटा देंगे। ये बात नीतीश कुमार ने स्टेज से कहा, सलमान खुर्शीद से कहा, कांग्रेस पार्टी से। कांग्रेस पार्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके क्या कहा कि अपना सजेशन अपने पास रखो, अपने हिसाब से तो आप दो सीट नहीं जीत सकते और कांग्रेस पार्टी को ज्ञान देने आप चले हैं। तो उनके इस सुझाव को कांग्रेस पार्टी ने भी रद्द कर दिया। तो चारों तरफ से नीतीश कुमार की हालत ऐसी हो गई है कि हर कोई ऐरा गहरा न तो कह रहा, नीतीश कुमार को कुछ भी कह के निकल जा रहा है।
धन्यवाद अपडेट के लिए। तो वैसे भी राजनीति में बयानबाजियां यूं ही नहीं दी जाती। RJD के विधायक विजय कुमार मंडल ने ये बड़ा बयान दिया है। वो कह रहे हैं कि 2025 तो बहुत दूर है, 2023 में ही बड़ा बदलाव होगा, Tejashwi Yadav Bihar के नए मुख्यमंत्री बनेंगे। उन्होंने साफ संदेश दिया कि होली के बाद Tejashwi Yadav मुख्यमंत्री की कुर्सी संभालेंगे। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, Capital TV.